Hello everyone, welcome to my channel logic Pathshala. और देखिए आज एक नया सा टॉपिक आपको देखने को मिलेगा जो कि क्या है, burning issue है। देखो burning issue में हम क्या करेंगे, जो भी कुछ इंपॉर्टेंट मान लो इंटरनेशनल या फिर नेशनल कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आएगी उसको मैं आपको burning issue में शॉर्ट में कंप्लीट करवा दूंगी ताकि आपको उसके लिए स्पेशल से अलग से पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। तो आज का जो burning issue है देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एंड रेगुलर देखिए ज़रूरी नहीं कि डेली burning issue हो, बट जब भी आपको प्रोवाइडेड हो जाएगी वीडियो, आपको हमेशा जो वीडियो का कोई भी डिस्क्रिप्शन हो कोई भी लिंक हो वो मैं आपको टेलीग्राम पे सेंड कर देती हूँ, तो वहाँ पे आपको हर चीज़ मिल जाएगी। चलिए आज का burning issue शुरू करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट burning issue है। देखो क्या है, real possibilities of war, Taiwan calls for global coalition against China. भाई यहाँ पर क्या कर रहा है ताइवान, तो भाई ताइवान ने भाई क्या बोल दिया कि भाई वॉर की बोलती है। अब कोई तो भाई यहाँ पे वजह होगी कि क्यों यहाँ पर ये चीज़ें बोली गई हैं। देखो वजह क्या है, अच्छे से यहाँ पे ध्यान से न्यूज़ को सुन लेते हैं। यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, I know कि इंग्लिश में लिखा है बट मैं आपको पूरा अच्छे से हिंदी में भी एक्सप्लेन करूँगी, सो don't worry. Taiwan के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जिनका नाम क्या है जोसेफ वू, उन्होंने थर्सडे को बोला है कि हम भाई हेल्प मांगना चाहते हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी से ताकि हम China को क्या कर सके, डिफेंड कर सके इंक्रीजिंग मिलिट्री इंटरफेरेंस, क्योंकि भाई China की मिलिट्री इंटरफेरेंस काफ़ी ज़्यादा जो है वो बढ़ती जा रही है और डर है कि रियल पॉसिबिलिटी ऑफ वॉर का, भैया यहाँ पे वॉर भी हो सकती है। देखो क्या हुआ है, बुधवार के दिन क्या हुआ है, China की दो एंटी सबमरीन जो एयरक्राफ्ट है वो China के क्या है, आप कह लो कि China के एरिया में जो China का जो जोन है ना उसमें प्रवेश कर गई। अब भैया ये एंटी सबमरीन एयरक्राफ्ट क्या होता है, चलो इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखो सबमरीन क्या होता है, जो पानी के अंदर जहाज होते हैं, मतलब पानी के अंदर जो आप कह लो कि शिप वगैरह होते हैं पानी के अंदर वाले, उनको हम सबमरीन बोलते हैं। ठीक है, इतनी बात पता चल गई। लेकिन एंटी सबमरीन एयरक्राफ्ट वो होता है जो सबमरीन्स को मार गिराने, उनको ट्रैक करने, उनको डिस्ट्रॉय करने में सक्षम होता है। तो ऐसे दो एंटी सबमरीन एयरक्राफ्ट जो है वो उड़कर China का जो आइडेंटिफिकेशन जोन है, मतलब सॉरी ताइवान का जो जोन है, वेडनेसडे को भाई वहाँ पर उड़कर आ गए। उसके बाद ताइवान ने क्या किया, उनको धमकी दी कि भाई हमारे एरिया से यहाँ से बाहर हो जाओ, हमारे एरिया को यहाँ पे क्या करो, छोड़कर चले जाओ। और जैसे ही ताइवान ने उन्हें धमकी दी तो वो वहाँ से उस एरिया को छोड़कर यहाँ पर चले गए। इसके बारे में ताइवान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जोसेफ वू ने थर्सडे को इसके बारे में पूरा बताया है। अब ये अब ये एक बात बताओ कि क्या कोई भी एयरक्राफ्ट किसी भी कंट्री के या किसी के भी बॉर्डर में बिना परमिशन के आ सकता है? नहीं आ सकता है। तो भैया ये China के कैसे आ गए बिना परमिशन के? तो भाई यहाँ पे ये संकेत कर रहा है कि China जो है वो ताइवान पे या तो पूरा हमला करना चाहता है या उस पर पूरा हक जमाना चाहता है। तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, इसलिए यहाँ पे ताइवान ने बोला है कि पूरी तरीके से क्या बोल दिया ताइवान ने कि हम भाई यहाँ पर पूरे वर्ल्ड से कहना चाहते हैं कि भाई अब समय आ गया है। तो अब समय किस चीज़ का आ गया है? आई थिंक अब समय आ गया है वॉर का। तो यहाँ पर वॉर का एक बहुत ही चिंता का विषय जो है वो बना हुआ है। तो पूरी बात देखो यहाँ पर ये हुई है, किस वजह से यहाँ पर हुआ है। अब देखो अगर हम बात करें ताइवान की, तो ताइवान है क्या? क्योंकि ताइवान के बारे में अभी खुद ताइवान को नहीं पता होगा कि वो कंट्री है या वो चाइना का हिस्सा है। तो देखो यहाँ पे अगर बात करें तो ये पर्पल जो एरिया है ये पूरा हमारा क्या है, ये है पूरा हमारा चाइना। और ये छोटा सा बेचारा सा यहाँ पे क्या है, ताइवान, एक छोटा सा आइलैंड है ताइवान। कैपिटल इसकी ताइपे है, करेंसी यहाँ पर है न्यू ताइवान डॉलर और प्रेसिडेंट का नाम है साई लिंग विन, ये यहाँ के प्रेसिडेंट है। चलो इतनी बात हमने यहाँ पर कर ली। अब थोड़ी सी बात जरा ताइवान के बारे में कर लेते हैं। देखो यहाँ पे समझना, ताइवान जो है वो अगर बात करें, ताइवान खुद को क्या बोलता है? ताइवान खुद को बोलता है कि हम क्या हैं, हम हैं रिपब्लिक ऑफ चाइना। भाई ताइवान ने कहा है कि हम तो रिपब्लिक ऑफ चाइना हैं, हम चाइना का हिस्सा नहीं है, हम अपने आप को अलग मानते हैं चाइना से। तो उन्होंने अपना एक नाम दे दिया अपने आप को रिपब्लिक ऑफ चाइना। लेकिन आपको पता है कि चाइना का नाम क्या है? चाइना क्यों, चाइना खुद को क्या बोलते हैं? People Republic of China. अब एक बात बताइए कि चाइना ने यहाँ पर ताइवान से बोला कि भाई तुम हमारा हिस्सा हो, तुम हमसे अलग नहीं हो, बस यहाँ का सिस्टम हमसे अलग है। तो चाइना ने यहाँ पर एक पॉलिसी को अपना रखा है जिसे हम क्या बोलते हैं, one nation two theory system. अब ये है क्या? देखो one nation two theory system का मतलब क्या है, राष्ट्र तो एक है बट यहाँ पे सिस्टम बस अलग अलग है। तो ये बात तो कौन बोलता है, ये बात तो चाइना कहता है कि भैया हमारा एक ही राष्ट्र है लेकिन सिर्फ यहाँ पर सिस्टम अलग है कि ताइवान का अपना खुद का क्या है, प्रेसिडेंट है, वहाँ का डिफेंस सिस्टम अलग है। तो इस तरीके से चाइना ये बोलता है। चलो चाइना ने तो बोल दिया कि हमारा हिस्सा है पूरी तरीके से, बाकी लोग क्या जानते हैं? देखो अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें कि पूरे वर्ल्ड यहाँ पर क्या समझती है, तो पूरी वर्ल्ड भी भाई चाइना ने पूरे वर्ल्ड को बोल रखा है कि अगर आप हमारे साथ वन चाइना पॉलिसी अपनाओगे, क्या बोला मैंने, वन चाइना पॉलिसी अपनाओगे, इसका मतलब क्या है कि हमारे साथ अगर अच्छे संबंध आपको रखने हैं, आपको ताइवान को पीपल्स ऑफ चाइना मानना होगा। और रिपब्लिक ऑफ चाइना कुछ नहीं होता है, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना ही आपको ताइवान को मानना पड़ेगा। चाइना ने पूरे वर्ल्ड से कह रखा है। ये तो बात होगी वर्ल्ड की। अगर हम बात करें इंडिया की कि भाई इंडिया यहाँ पर क्या समझता है, क्योंकि हमें ये भी तो जानना पड़ेगा कि इंडिया क्या बोलता है। इंडिया भी यही मानता है जो चाइना कहता है कि जो ताइवान है वो चाइना का हिस्सा है, सिर्फ यहाँ पर one nation two theory system यहाँ पर जो है वो काम करता है। इंडिया भी यही मानता है, चाइना की तरह ही जो चाइना मानता है। अब अगर बात करें यूएस की, क्योंकि यूएसए जो है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंटरफेयर भी कर रहा है, क्योंकि यूएस वाले चाहते हैं कि जो ताइवान है और जो China है भैया ये दोनों जो है वो एक साथ ना रहें, ये अलग अलग हो जाएं। इसके लिए यूएस जो है वो अंदर बहुत ज़्यादा ताइवान को सपोर्ट करता है। अभी ताइवान को उन्होंने उन्होंने जो मिसाइल्स हो गए, जो सिस्टम्स हो गए, वो यहाँ पर ताइवान को हथियार वगैरह दिए जा रहे हैं, जबकि China मना कर रहा है कि आप ये सारी चीज़ें नहीं करो, लेकिन भाई यूएस क्या कर रहा है, तब भी ताइवान को हथियार वगैरह सप्लाई कर रहा है। अंदर ही अंदर चाहता है, अंदर अंदर यूएस ये दिखाता है कि भाई China ताइवान का पार्ट, ताइवान जो है वो China का पार्ट है, लेकिन भाई यूएसए वाले चाहते हैं, यानी डोनाल्ड ट्रंप जी चाहते हैं कि ताइवान और China पूरी तरीके से अलग हो जाएं, ताकि भविष्य में हम ताइवान को अपनी तरफ कर सकें अगर China के खिलाफ कुछ भी होता है तो। ये बात हो गई भाई इतनी सारी। देखो ताइवान को अभी खुद नहीं पता है कि वो एक अलग से कंट्री है, अलग से आइलैंड है, भैया क्या है वो, ठीक है। तो ये पूरी तरीके से कह पाना बहुत ही मुश्किल है। तो ये थोड़ी सी आपको जाननी होगी कि ताइवान का क्या इतिहास है, किस तरीके से। देखो पहले तो ताइवान China का पार्ट ही था, लेकिन आफ्टर वर्ल्ड वॉर यहाँ पे ताइवान को उस टाइम पे क्या होता ना, China और जापान के बीच में युद्ध हुआ था। देखो मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। तो जापान ने यहाँ पर ताइवान को जो है वो जीता था जब जापान, तो ताइवान जापान के कब्जे में आ गया था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड हुई, आपको पता है कि वर्ल्ड वॉर सेकेंड में जापान हार गया था, क्योंकि यूएसए ने जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर लिटिल बॉय और फैटमैन नाम के दो बॉम्ब जो है वो गिराए थे। जापान हार गया तो भाई ताइवान भी हार गया, तो वापस से ताइवान कहाँ चला गया, China के पास ही वापस से ताइवान पहुंच गया। लेकिन ताइवान वाले ये नहीं मानते कि हम China का हिस्सा है, उन्होंने अपना एक अलग ही ग्रुप बना लिया और अलग ही आइलैंड पे जाके ताइवान में अपना अलग ही सिस्टम पूरा डेवलप कर लिया। तो तब से ये जो ये दोनों देशों के बीच में ये अभी तक ही चला आ रहा है कि ताइवान किसका है और ताइवान किसका नहीं है। तो विशेषकर आपको ये ध्यान रखना है burning issue से कि भाई ताइवान ने China के अगेंस्ट यहाँ पर पूरे वर्ल्ड से रिक्वेस्ट की है कि एक साथ मिले और China के अगेंस्ट यहाँ पर क्या करें, Coalition का काम करें, उसके अगेंस्ट China को काउंटर करने का काम करें, क्योंकि China के आजकल हरकतें बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही हैं। तो ये था आज का हमारा burning issue. सो, इसी तरीके से अगर कोई भी burning issue होगा, कोई भी इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल और नेशनल कोई भी न्यूज़ होगी, तो वह मैं आपको यहाँ पे वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कर दूंगी। So thank you so much. Like, share the video and do not forget to subscribe my channel. Thank you for watching this video.